हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। आपने कई तरह के अलग अलग पास्ता की रेसिपी खाए होंगे, लेकिन आज मैं बनाने जा रही हूँ सबसे अलग टेस्टी चटपटा keema pasta. मैंने गैस में चढ़ा दिया है आधा कढ़ाई पानी। अब इसमें डाल रही एक चम्मच के करीब रिफाइंड तेल। रिफाइंड तेल डालने से पास्ता चिपकेगा नहीं। अब इसमें एक चौथाई चम्मच के करीब डाल रहे नमक। अब हम ये 200 ग्राम पास्ता डाल रहे हैं और इसे सॉफ्ट होने तक पकाएंगे। पाँच मिनट पकाने के बाद पास्ता अच्छा से पक गया है और आप देख सकते हैं कितना आसानी से टूट रहा है। अब सभी पास्ता को छलनी में निकाल लेंगे और इसमें ठंडा पानी डाल देंगे ताकि ये आपस में चिपकेगा नहीं। अब कढ़ाई में डालेंगे रिफाइंड तेल। तेल के गर्म होते ही इसमें डाल देंगे एक चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन। अब इसमें डाल देंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च और इसे 10 सेकंड के लिए पकाएंगे। अब इसमें डालेंगे दो बारीक कटा हुआ प्याज और प्याज को हम दो मिनट के लिए पकाएंगे। दो मिनट के बाद हम इसमें डाल रहे हैं 100 ग्राम कीमा। कीमा को हम दो मिनट के लिए प्याज में ही फिर से पकाएंगे। अब इसमें डालेंगे कुछ सूखे मसाले, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच लाल मिर्ची का पाउडर, एक चौथाई चम्मच काली मिर्च का पाउडर, एक चौथाई चम्मच जीरा पाउडर और ये पास्ता मसाला भी इसमें डाल देंगे और थोड़ी देर भून लेंगे। थोड़ी देर भुनने के बाद अब इसमें डाल रहे हैं एक बड़ा टमाटर बारीक कटा हुआ और टेस्ट के हिसाब से नमक डालेंगे। इसके बाद हम दो मिनट के लिए और पकाएंगे। दो मिनट पकाने के बाद अब टमाटर भी हमारा पककर सॉफ्ट हो गया है, तो हम इसी समय ये पास्ता इसमें डाल देंगे और इसे मिक्स करने से पहले हम इसमें डाल रहे हैं दो बड़ा चम्मच टोमेटो सॉस, दो बड़ा चम्मच ग्रीन चिल्ली सॉस और इसे फिर हम अच्छा से मिक्स करते हुए दो मिनट के लिए और पकाएंगे। दो मिनट पकाने के बाद अब आप देख सकते हैं पास्ता बनकर तैयार है। इसे गैस से नीचे उतार लेंगे। इस रेसिपी को एक बार आप ज़रूर ट्राई करें। रेसिपी अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.